हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ में Chole ki recipe शेयर करूंगी। बिना लहसुन प्याज के बहुत ही झटपट से बनने वाली और बहुत ही टेस्टी छोले बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने छोले को रात भर पानी में भिगो कर रखा था और मैंने इन्हें चार से पाँच सीटी लगाकर और एक आलू को मैंने कट करके डाला था और मैंने अच्छे से इन्हें बॉईल कर लिया है। एकदम से सॉफ्ट हो गए हैं हमारे छोले हैं। और इनको आलू जो हमने इसमें ऐड किए थे, आलू को अच्छे से मतलब बॉयल होने के बाद में थोड़ा सा मैश कर देंगे। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई में तेल डालने के बाद में थोड़ा सा जीरा और टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था, उसको मैंने कढ़ाई में ऐड कर दिया है। सिर्फ टमाटर और एक हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था और बस जीरा डालने के बाद ही मैंने ऐड कर दिया था। और यहाँ पे मैंने इसमें डाल दिए हैं लाल मिर्च का पाउडर और ये मैंने डाला है छोले मसाला जो होता है रेडीमेड, वही डाला है, जिससे कि हमारे छोले मतलब छोले का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा छोले मसाला ऐड करने से। उसके बाद हम अच्छे से हमारे जो मसाला है अच्छे से पका लेना है जब तक ये तेल नहीं छोड़ देता है। और थोड़ी सी मैंने इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर दी और अच्छे से हमारा मसाला बनके ये देखिए तैयार हो गया है, अच्छे से तेल छोड़ दिया है और हमारी ग्रेवी बनके तैयार हो गई है। इसमें हमने जो छोले को बॉईल करके रखा था उसको ऐड करेंगे। तो बहुत ही जल्दी से बन जाते हैं क्योंकि लहसुन और प्याज को पकाने में थोड़ा टाइम लगता है और ये झटपट से बन जाते हैं। और खान आप एक बार मेरे तरीके से बना करके देखना, बहुत ही टेस्टी छोले बनते हैं। ऐसा नहीं है कि बिना लहसुन प्याज के छोले का टेस्ट में कोई फ़र्क आएगा, कोई भी फ़र्क नहीं आता, बहुत टेस्टी बनते हैं। अब इसमें हमने जो छोले को बॉईल किया था उसी पानी के साथ हमने इसमें ऐड कर दिया है और यहाँ पे हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। आप ग्रेवी अपने हिसाब से रख सकते हो जितनी आपको ग्रेवी पसंद है। तो यहाँ पे मैंने इन्हें पाँच दस मिनट के लिए पका लिया था और हमारे छोले बनके एकदम से तैयार हो गए हैं। क्योंकि ये रखे रखे भी गाढ़े हो जाते हैं तो इसलिए मैं इसे ज़्यादा मतलब गाढ़ा नहीं करूँगी। अब इसमें मैंने चाट मसाला एक चम्मच एक चम्मच ही मैंने इसमें डाला है, आमचूर पाउडर। इससे इसका टेस्ट बहुत ही चटपटा आएगा और छोले का टेस्ट बिल्कुल ही बदल जाता है चाट मसाला और आमचूर पाउडर ऐड करने से। तो यहाँ पे हमारे देखिए छोले बनके तैयार हो गए हैं। तो मैंने बहुत ही कम मसाले में बनाया है। बस आप इसे पूड़ी चावल किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो हमारी झटपट से बनने वाले छोले तैयार हैं। Thank you. और जब मैंने छोले को बॉईल करने के लिए रखा था तो मैंने थोड़ी सी हल्दी और टेस्ट के हिसाब से नमक भी ऐड किया था और दो तीन काली मिर्च और दो लौंग और एक तेज़ पत्ता भी मैंने इसमें ऐड किया था, जिससे कि हमारे छोले का टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही अच्छे आते हैं। बॉईल करते समय आप इसमें खड़े मसाले ऐड कर देंगे और हल्दी भी ऐड करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट और कलर भी बहुत अच्छा आता है छोले का, हल्दी जब हम ऐड कर देते हैं। तो यही थी मेरी आज की recipe. Thanks for watching, bye.